Hello friends, good morning, welcome back to my youtube channel. आप सभी का स्वागत है मेरे आज के व्लॉग में। आप सभी को नमस्कार, छोटों को प्यार, बड़ों को प्रणाम। सो आज के व्लॉग में मैं आपको बताऊंगी पूरी कैसे बनाते हैं। तो उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें, जिससे आपको न्यू न्यू नोटिफिकेशन टाइम पे मिलती रहेंगी। तो आज हम बनाएंगे सूजी और आलू की खस्ता करारी पूरी। ये बहुत जल्दी बन जाती हैं और ज़्यादा टफ नहीं है बनाने में, पर होती बहुत ही टेस्टी हैं। आप भी बनाइए घर में और ट्राई करिए कैसी बनी है। तो बनाते हैं आलू की और सूजी की खस्ता पूरी। पूरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी सूजी ली है और इसी कटोरी के नाप का आप थोड़ा सा वार्म वाटर लेंगे, जिससे कि जो हमारी सूजी होती है अच्छे से फूल जाती है। और थोड़ा सा मिक्स कर देंगे इसको। मिक्स करने के बाद आपको ये सूजी थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए रखनी है, जिससे कि ये जो पानी है अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले और सूजी हमारी फूल जाए। यहाँ पे मैंने दो बॉयल करे हुए आलू लिए हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कितने भी आलू ले सकते हैं, आपको जितनी पूरी बनानी है। और मैंने उन बॉयल्ड आलूओं को अब कद्दूकस किया है। कद्दूकस हम क्यों कर रहे हैं, जिससे कि हमारी जो आलू की है ना वो गुठलियाँ उसमें ना रहे, वो अच्छे से मैश हो जाए जब हम पूरी बनाएंगे। नहीं तो हमारी पूरी फट सकती हैं अगर आलू के बीच में गुठलियाँ आएंगी। तो आपको ऐसे ही दोनों आलूओं को कद्दूकस कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। आप भी इसी तरह से करना तो आपको बिल्कुल ही स्मूथ टेक्सचर मिलेगा आलूओं का। और आप अब यहाँ पे देखिए जो हमारी हमारी जो सूजी थी वो अब रेस्ट करके एकदम से अच्छे से फूल गई है और अब ये रेडी है। तो अब जो हमारी सूजी है बिल्कुल परफेक्ट रेडी है। अब हम इस टाइम पे इसमें आलू मिलाएंगे जो हमने क्रश करे हुए रखे थे। हमें इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं मिलाना है, क्योंकि जो हमारी सूजी है जिसने पानी एब्जॉर्ब किया है उसमें भी पानी की मात्रा होती है और जो हमारे आलू होते हैं उसमें भी पानी की मात्रा होती है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो आप थोड़ा सा हल्दी लीजिएगा, थोड़ा सा नमक लीजिएगा। ये सारे मसाले आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ी सी अजवाइन ऐड करी है, थोड़ा सा सौंफ ऐड किया है। ये मैंने सिर्फ फ्लेवर के लिए ऐड किया है, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और मैंने इसमें फ्लेवर के लिए कस्तूरी मेथी ऐड करी है, जिससे कि बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और बहुत सारा धनिया ऐड करेंगे, जिससे इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। धनिया ऐड करने के बाद आप इसमें थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे, जिससे कि इसमें जो स्पाइसीनेस होती है बैलेंस्ड हो जाएगी। अब आपने जब सारे मसाले इसमें ऐड कर दिए हैं तो आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। आप इसको हाथ से ही मिक्स करेंगे, क्योंकि जो हाथ से जब मिक्स करेंगे तो ये प्रॉपर तरीके से जो इसका मसाला है वो अच्छे से सब जगह मिक्स हो जाएगा और हमारा जो बैटर है वो अच्छे से रेडी होगा। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सारा मिक्स कर लिया है, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब जो ये आपका बैटर रेडी हुआ है, आप इसमें अब गेहूँ का आटा मिलाएँगे। तो हमें धीरे धीरे करके इसको गेहूँ का आटा मिक्स करना है और एक अच्छा सा डो रेडी करना है। जैसे कि हम एक पूरी के लिए आटा लगाते हैं, वैसा ही हमें एक आटा लगाना है। बस ये थोड़ा सा आटा हमारी जो पूरी होती है उससे थोड़ा सा टाइट हम लगाएँगे। तो मैं आपको बाद में बताती हूँ कि मेरे इसको आटा डो बनाने में कितना आटा इसमें लगा है। तो आप देख सकते हैं मेरा जो डो है वो परफेक्ट रेडी हो चुका है। मेरा इसमें दो कटोरी आटा लगा है और उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा तेल ऐड किया है। तेल हमने क्यों मिलाया है? जिससे कि ये हम जब पूरियाँ बनाएँ तो ये हमारे हाथ में चिपके नहीं। तो इस ऑयल को हम अच्छे से पूरे जो डो हमने रेडी किया था उसमें मिक्स कर लेंगे। तो अब आप देखिए जो ऑयल था वो बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है और हमारा डो एकदम रेडी है पूरी बनाने के लिए। तो अब उस डो में से आप थोड़ी सी लोई लेंगे। लोई हमें ज़्यादा पतली नहीं बनानी है, हमें थोड़ी सी मोटी मोटी ही पूरियाँ इसकी रेडी करनी है। तो आप देख सकते हैं जैसे मैं बेल रही हूँ, इसको थोड़ा सा ऑयल लगाया जिससे कि ये चिपके नहीं, फिर थोड़ा सा इसे और इसको पूरी का शेप दे दिया है। तो एक कढ़ाई में आप ऑयल गरम करेंगे। देखिए ऑयल मेरा गरम हो चुका है तो मैंने अब उसमें पूरी डाल दी है। अब पूरी को पकने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा ये जब ये हल्की सी पकने लग जाएगी, उसके बाद आपको हल्का हल्का इसे प्रेस करना है जिससे कि अच्छे से डिप हो जाए और चारों तरफ़ से अच्छे से पक जाए। तो ये एक साइड से पक चुकी है। अब मैं इसे पलट रही हूँ। अब ये दूसरी साइड से पकेगी। तो मैं इसे जब मैंने पलटा तो अब मैं इसे हल्के हल्के प्रेस कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फुल के रेडी हुई है और एकदम क्रिस्पी करारी पूरी आपकी रेडी हुई है और ये खाने में बहुत टेस्टी होती है। आप देख ही सकते हैं ये कितनी अच्छी फुल के रेडी हुई है। आप इसका कलर देखिए, ये कलर में कितनी अच्छी लग रही है और ये एकदम बढ़िया सी आपकी पूरी रेडी हो गई है। तो आप इसी तरह से अपनी सारी पूरियाँ बना के रेडी कर लेंगे और ये पूरियाँ बहुत ही करारी और क्रिस्पी होती हैं। ये नॉर्मल पूरी से अच्छी भी लगती हैं खाने में और इसका टेस्ट डिफरेंट आता है। आप इन पूरियों को सूखे आलू के साथ भी खा सकते हैं, दही के साथ भी खा सकते हैं और आप अगर नॉर्मल इसे चाय के संग खाएँगे तो भी ये अच्छी लगती हैं। ये पूरे किसी भी तरह से आप खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है और इसी तरह से मेरी वीडियो को आप देखते रहिए, लाइक, comment, share करिए और मेरी वीडियो को ऐसे ही देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank.